हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में ही Telegram, Twitter, Instagram फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज बात करेंगे आठ रुपये के Bajaj का Sugar Penny Stock। जी हाँ दोस्तों, चीनी का पेनी स्टॉक है, Sugar Penny Stock। जैसे आपको पता है जो हमारा शुगर सेक्टर है काफ़ी आउट परफॉर्म काम कर रहा है, राइट। लगातार पाँच छः दिन से, लगातार एक साल से अच्छे खासे आप बोल सकते हो ऊपर के लेवल्स दिखा रहा है। तो दोस्तों जैसे आपको पता है, ठीक है, आ, मैं लाया हूँ आपके लिए आठ रुपये का Sugar Penny Stock। डेफिनेटली आप इसको अपने वॉच लिस्ट में डाल सकते हो, ठीक है। शेयर करूँगा इसके प्रॉफिट एंड लॉस, शेयर करेंगे चार्ट व्यू कि हमारे क्या टारगेट स्टॉक में रह सकते हैं और कैसे इस स्टॉक में हम कामकाज कर सकते हैं। दोस्तों कंपनी ने लास्ट कुछ क्वार्टर्स में अच्छे यहाँ से प्रॉफिट दिए थे, मतलब बहुत पहले की बात है। तो रियल वैल्यूज़ की बुक वैल्यू ऑलमोस्ट बीस रुपये के आसपास निकल के आती है। फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास का माल रोजाना इसमें लेके जाया जा रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस Bajaj के पेनी शेयर को और आठ रुपये के शुगर स्टॉक को अपने आप वॉच लिस्ट में रख सकती हो। अगर आपको कुछ पसंद आएगा तो लाइक कर देना, क्योंकि आपके लिए अच्छे वीडियोस बनाता हूँ। साथ में साथ में फेसबुक में शेयर कर दो ताकि इस संडे को क्लास होने वाली है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। शेयर करने के बाद हमें हाई कर देना हमारे Instagram चैनल पर, जिसका नाम है वी आर स्टॉक करके, सर्च मार लेना, यूज़र नेम मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली मैसेज कर देना, आपको संडे वाली क्लास का लिंक मिल जाएगा। हर संडे होती है। बहुत जल्द हम सोच रहे हैं कि हम लाइव आया करेंगे, ठीक है। तो भाई जो व्यक्ति शेयर करेंगे वीडियोस को उन्हीं को लाइव आने में का मौका मिलेगा, तो आप भी उस पर आ सकते हो, बस शेयर कर दो वीडियो को बस, ठीक है। तो दोस्तों जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, शुगर स्टॉक की, जो पेनी स्टॉक है, जो अंदर दस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, जो अभी आठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, उसका नाम दोस्तों Bajaj हिंदुस्तान शुगर लिमिटेड है। जो स्टॉक का प्राइस अभी चल रहा है आठ रुपये सत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज स्टॉक आपका ऑलमोस्ट बीस परसेंट के अपर सर्किट के आसपास क्लोज हुआ है। अगर बात करता हूँ मैक्स चार्ट की, दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक काफ़ी ऊपर के लेवल साढ़े चार सौ के लेवल से नीचे गिरा है। अगर बात करता हूँ लास्ट वन ईयर के परफॉर्मेंस की, दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट, ब्रेकआउट दिया है, ठीक है। मल्टी ईयर ब्रेकआउट आप बोल सकते हो आठ रुपये नौ रुपये के आसपास, और इसी वजह से स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है इस लेवल में भी, ठीक है। अगर आपको यहाँ का स्टॉक मिलता है आठ रुपये के आसपास तो डेफिनेटली एक अच्छा बैट बन सकता है। अगर बात करते हैं पाँच साल के चार्ट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो पाँच साल के चार्ट में हमें दिख रहा है कि स्टॉक का एक रजिस्टेंस एरिया है जो निकल के आता है चौदह रुपये के आसपास, ठीक है। तो डेफिनेटली ये हमारे टारगेट रह सकते हैं स्टॉक में। टारगेट जानने के लिए प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा, ये तो नॉर्मल चार्ट है, अभी शेयर करूँगा ज़ीरोधा का एकदम कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न, उसको देख लेना, उसमें हमारा स्टॉप लॉस भी है, उसमें टारगेट भी है और हमारा उसमें कहाँ एंट्री करनी है वो भी है, तो डेफिनेटली उसको चेकआउट करना। अब बढ़ते हैं इसके आज का आज के कामकाज की तरफ कि आज इस एनएसई के Sugar Penny Stock में कैसा कामकाज हुआ है, तो देख लेते हैं एक बार।
तो दोस्तों आप देख सकते हो Bajaj हिंदुस्तान शुगर लिमिटेड का मैंने एनएससी में डेटा खोल रखा है। अगर मैं नीचे क्लिक करता हूँ तीन में तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट फोर चार करोड़ के आसपास का माल, ठीक है, चार करोड़ के आसपास का ट्रेडिंग आज स्टॉक में इंटरडे में हुआ है और almost two point three crore two point three crore का माल लोग घर लेके गए। ऑलमोस्ट निकल के आता है फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंटेज। तो दोस्तों डेफिनेटली काफ़ी बड़ी संख्या में, बड़ी क्वांटिटी में लोग आज स्टॉक को, शुगर स्टॉक को अपने घर लेके गए हैं। ऑलमोस्ट 2.3 करोड़ का माल 2.3 करोड़ का माल दोस्तों छोटी बात नहीं, काफ़ी बड़ी बात होती है। तो दोस्तों बोल सकते हो कि रोज़ाना यही हाल स्टॉक में चल रहा है, पचास परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट की डिलीवरी रोज़ाना स्टॉक में देखने को मिल रही है। ठीक, देख सकते हो जैसे ये शुगर का मैन्युफैक्चर करती है, आपको पता ही है N S C B S C दोनों में कामकाज होता है। एक सेकेंड, हाँ जी दोस्तों आप देख सकते हो 822 करोड़ का मार्केट कैप है और सात रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था पहले, अभी आठ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। हाई लो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक ने अभी हाल फिलहाल के दिनों में अपना हाई ब्रेक किया है, फिफ्टी वीक हाई ब्रेक किया है और बुक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है। और दोस्तों आप देखते हो आर ओ सी स्टॉक का two point nine eight percent के आसपास है, बाकी रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव में है। दोस्तों देखते कंपनी में क्या है और क्या नहीं है। तो जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है। और देखते कंपनी के प्रॉफिट्स कैसे है, तो मैं आपको कंपनी के प्रॉफिट्स दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कंपनी के क्वार्टरली बेसिस के प्रॉफिट खोल रखे हैं। दिसंबर क्वार्टर के में कंपनी की जो सेल्स थी ठीक थी, सत्रह सौ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू सेल्स आया था, मतलब सितंबर क्वार्टर में पंद्रह सौ सत्तर करोड़ का इसको सेल्स और रेवेन्यू आया था। मतलब कंपनी के जो सेल्स है वो लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन दोस्तों कंपनी के एक्सपेंस ही बहुत ज़्यादा है। देख सकते हो कंपनी के जो एक्सपेंसेस है इसके सेल्स से ज़्यादा है। इसका मतलब अगर ये समाहो अपने एक्सपेंस पे कंट्रोल कर ले तो डेफिनेटली इस कंपनी को एक अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अगर बात करता हूँ स्टॉक के नेट प्रॉफिट की, दोस्तों आप देख सकते हो company is loss making company just because of इसके पास इसके पास इसके एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा, साथ में इसको आई थिंक इंटरेस्ट, हाँ दोस्तों इसको इंटरेस्ट भी जाता है, तो मतलब कंपनी में बहुत सारा कर्जा है, साथ में कंपनी की एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा है। अगर ये अपने मैनेजमेंट को सुधार कर ले डेफिनेटली ये स्टॉक का उधार हो सकता है। अगर बात करते year on year basis performance की, तो आप देख सकते हो कंपनी की जो सेल्स है करंट एटीएम में पैंसठ सौ करोड़ के आसपास की है और एफ आई ट्वेंटी में छियासठ सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास की इस कंपनी ने सेल्स दिखाई थी। अगर बात करता हूँ नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो company is a loss making company, लगातार आपको लॉस दे रही है। तो इसका मतलब ये निकल के आता है कि प्रॉफिट के बेसिस में स्टॉक की आप इन्वेस्टमेंट मत करना इसमें, ठीक है। मतलब कि ये स्टॉक का जो प्रॉफिट है वो उसके चार्ट और टेक्निकल चार्ट के हिसाब से ऊपर जा रहा है। मतलब कहने का ये है कि दोस्तों कि प्रॉफिट के वजह से ये स्टॉक ऊपर नहीं भाग रहा है, ये सिर्फ टेक्निकल चार्ट के वजह से ऊपर भाग रहा है। और साथ में एक रीज़न है, आपको बताया ना, अगर एक सेक्टर का जब भागना स्टार्ट होते हैं तो उसमें होता है क्या दोस्तों, जो पेनी स्टॉक्स होते हैं वो बाद में भागते हैं। तो दोस्तों आप बोल सकते हो कि गधे ठीक है, इस रैली में गधे भी भाग रहे हैं, ठीक है। शुगर सेक्टर में जो रैली आ रही है उसमें गधे मतलब ये जो स्टॉक है गधा है, ठीक है, अब गधे भी भागना स्टार्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों गधा है तो इसका मतलब ये नहीं कि स्टॉक में हम हमें कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, डेफिनेटली मिल सकती है। अगर आप टेक्निकल चार्ट को रीड करना जानते हो डेफिनेटली आपको गधे गधे शेयर्स में भी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो दोस्तों आप बोल सकते हो कि ये गधे शेयर में डेफिनेटली हमें कुछ ना कुछ पैसा बन सकता है। तेईस सौ करोड़ के आसपास का रिजर्व है, पाँच हज़ार करोड़ के आसपास का लोन्स है। अगर बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो आप देख सकते हो मात्र पंद्रह परसेंट के आसपास का प्रमोटर की होल्डिंग है और ये हंड्रेड परसेंट प्लेज है, ठीक है। एक रुपये का इनका मतलब आप बोल सकते हो सबकी सभी स्टॉक्स इन्होंने गिरवी रखे हुए हैं, ठीक है। एफ I I की होल्डिंग ना मात्र है, बाकी डी I की होल्डिंग थर्टी नाइन परसेंट के आसपास है और साथ में पब्लिक की होल्डिंग फोर्टी फोर परसेंट के आसपास निकल के आती है, जो लगातार बढ़ रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हो फंडामेंटली कंपनी इतनी अच्छी नहीं है, साउंड ऑफ कंपनी है, मतलब जीरो कंपनी है। बस ये जो रिटर्न आपको देखने को मिल रही है बीस परसेंट, ये जस्ट because of किसकी वजह से आ रही है, एक होता है टेक्निकल सपोर्ट एरिया और दूसरा होता है इसका गधे भी भागते हैं रैली में, मतलब कि शुगर सेक्टर भाग रहा है तो ये भी शुगर सेक्टर का स्टॉक है। तो मैंने आपको बताया ना गधे भी भागते हैं, तो आपको गधे स्टॉक को अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको सबसे बेस्ट एंट्री ढूंढनी होती है कि कहाँ पर हमें पैसा लगाना है और कहाँ हमारा स्टॉप लॉस होता है। जब भी अगर पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करो दो बातों का ध्यान रखो, ठीक है, अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट, ठीक है। लार्ज कैप में करते हो तब भी इन बातों का ध्यान रखो, और खासकर जब भी पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करो दूसरा रूल जो ये कहता है अपना स्टॉप लॉस ध्यान रखो। जब भी आपका स्टॉप लॉस आए स्टॉक से एग्जिट मार दो, ठीक है। वेट मत करो कि स्टॉक दोबारा रिवर्स करेगा, नहीं, एग्जिट मार दो, क्योंकि जब भी होता है क्या दोस्तों, एटलीस्ट देखो हमारा क्या है ना, स्टॉप लॉस लगाने से ही होता है कि हमारा पैसा ट्रैप होने से बच जाता है। क्योंकि अभी आठ रुपये का स्टॉक है, हमारा स्टॉप लॉस मान लो एक रुपये का स्टॉप लॉस है, सात रुपये के आसपास का है ना, तो एक रुपये का स्टॉप लॉस है। अगर हमने कुछ पैसे इसमें लगा रखे तो एटलीस्ट अगर स्टॉक आठ रुपये से एक रुपये आ गया तो डेफिनेटली हमारा पैसा बहुत बच सकता है। और लार्ज कैप में भी सेम जाता है भाई, अगर आप स्टॉप लॉस लगाओगे तो डेफिनेटली आपका बहुत बड़ा पैसा बच सकता है फंसने से। आप खुद देखो ये जो स्टॉक था चार सौ रुपये से आपका आठ रुपये तक आ गया है, इसका मतलब बहुत लोगों की कैपिटल जीरो हो चुकी है। तो हमें अपनी कैपिटल बचानी है, इसलिए कह रहा हूँ रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट को अप्लाई करो, उससे आपका लॉन्ग टर्म में आप टिके रहोगे। और दूसरा, अगर आप स्टॉप लॉस लगाओगे तो आपकी कैपिटल इकट्ठी जीरो नहीं होने वाली, धीरे धीरे करके जीरो होगी, चलेगा, ठीक है। स्टॉक मार्केट में एक बार थोड़ी कैपिटल जीरो होती है, ये होना ठीक रहता है, ठीक है। जिनकी जिनका पैसा स्टॉक मार्केट जीरो नहीं हुआ होता ना, उनको नहीं पता रहता कि स्टॉक मार्केट पे काम कैसे करते हैं। ये रियलिटी बता रहा हूँ भाई, ठीक है। ये वही लोग इसमें आप इसको रिलेट कर पा रहे होंगे जिन्होंने स्टॉक मार्केट में लॉस खाया है, ठीक है। आपने स्टॉक मार्केट में लॉस खाया है इसलिए आप स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो। पहले की स्टोरी अलग होती थी कि जब हमें लॉस नहीं होता था, हम नए नए आते थे, नया जोश था, नया पैसा था, हम लगा देते थे, ठीक है भाई। तो भैया अब बात करते हैं कंपनी के चार्ट व्यू की, ठीक है। ये तो थोड़ा ज्ञान देना दे दिया मैंने आपको। अब बात करते हैं ज्ञान, ज्ञान छोड़ो, अब बात करते हैं चार्ट व्यू की। भैया हम बताओ हमें बाय कब करना है, स्टॉप लॉस कब है, टारगेट कब है। देखो अब तो आप देख सकते हो मैंने इसका Bajaj हिंदुस्तान का वीकली चार्ट खोला हुआ है।
आपको देखने को मिल सकता है दोस्तों। ये स्टॉक सात रुपये अट्ठावन पैसे के आसपास एक अच्छा बाय बनता है। अगर आपको मिलता है फ्यूचर में डेफिनेटली आप बाय करके चल सकते हो। वैसे तो अभी अपर सर्किट में है। और दोस्तों देख सकते हो ये एक प्रकार का यू पैटर्न बना रहा है, ठीक है। इसने यू पैटर्न का ब्रेकआउट दे दिया है आठ रुपये के ऊपर, ठीक है। तो डेफिनेटली ये एक सपोर्ट एरिया बन चुका है आठ रुपये के आसपास। अगर आपको मिलता है आठ रुपये के आसपास डेफिनेटली आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन भाई ध्यान रखना लॉन्ग टर्म पर्पज से स्टॉक इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं है। और साथ में पाँच रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा आपको, मतलब आप बोल सकते हो कि तीस से चालीस परसेंट का स्टॉप लॉस है, तो हमारा प्रॉफिट भी बड़ा होना चाहिए। तो मेरा टारगेट दोस्तों स्टॉक में निकल के आते हैं ग्यारह रुपये तक के। ग्यारह रुपये के आसपास का स्टॉक का पहला रजिस्टेंस है, मुझे लगता है डेफिनेटली इसको टेस्ट कर सकता है ये। तो अगर आपने स्टॉक को ऑलरेडी बाय करके बैठे हो तो भाई आप ना ग्यारह रुपये के आसपास एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना। डेफिनेटली वही ये स्टॉक ग्यारह रुपये के आसपास प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। दस रुपये और ग्यारह रुपये आप मान सकते हो, ठीक है, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। तो दस रुपये या ग्यारह रुपये के आसपास स्टॉक अगर जाता है तो वहाँ पर एक बार ये रजिस्टेंस लेके नीचे गिर सकता है। तो अगर आपको स्टॉक को बाय करना है तो भाई आप आठ रुपये के आसपास स्टॉक को बाय करके चल सकते हो, लेकिन पाँच रुपये अस्सी पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगा लेना, अदरवाइज़ ये आपको बहुत नीचे के लेवल्स भी दिखा सकता है। तो भाई इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि आठ रुपये का Bajaj का Sugar Penny Stock किस लेवल में बाय करना है, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करना। और एक बात बोल देना चाहता हूँ, अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो भाई अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह लेना ना भूलना, क्योंकि पेनी स्टॉक है, रिस्की होता है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली आप अपने फाइनेंशियल से एक बार सलाह ले लेना। बाकी मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और शेयर कर देना वीडियो को, ठीक है, बाय बाय।